हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको एक ऐसी वेबसाइट के बारे में बताने वाला हूं जिसकी मदद से आप जो है अपने फ़ोटो को बहुत ही अमेजिंग तरीके से एडिट कर सकते हैं, वो भी सिर्फ एआई की मदद से। जी हाँ गाइस, उस वेबसाइट का नाम है Adobe Firefly. Adobe Firefly आपने जनरेटिव फील तो देखा ही होगा, कितना ज़्यादा ऑसम है। तो जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हो, इस तरीके से आप जो अपने फोटो का एडिट कर सकते हो। आप लोग देख सकते हो नॉर्मल फोटो कैसी थी, अभी आप लोग देख सकते हो एडिट फोटो कैसी है। ये सारी चीज़ें पॉसिबल है सिर्फ एआई की मदद से। और गाइस, एआई ने इतने अच्छे तरीके से फोटो एडिट किया है कि पता भी नहीं चल रहा है रियल कौन सा है, फेक कौन सा है। तो बिना देरी के चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। तो गाइस, सबसे पहले आपको क्या करना है, गूगल क्रोम ओपन करना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है एडोब फायरफ्लाई एंड यहाँ पर आपको एंटर प्रेस कर देना है। सबसे पहले वाले लिंक पर यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है एंड जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको जो है कट कर देना है इसे और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो एक्सप्लोर फायरफ्लाई बीटा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप एक्सप्लोर फायरफ्लाई बीटा पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस है। अभी आप लोग देखते हो यहाँ पर कितने सारे ऑप्शन जो है इनेबल हो चुके हैं और कितने सारे अभी बाकी हैं। अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर टेक्स्ट इमेज को कन्वर्ट कर सकते हो, जनरेटिव फील्ड जिसके बारे में आज हम लोग जानने वाले हैं, टेक्स्ट टू इफेक्ट, आप टेक्स्ट से इफेक्ट को क्रिएट कर सकते हो। आप अपने टेक्स्ट में कोई भी इफेक्ट डाल के कुछ इस तरीके से टेक्स्ट को क्रिएट कर सकते हो। ये सारा मैजिक सिर्फ हमारे एआई का है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर देखने वाले जनरेटिव फील्ड के बारे में। तो यहाँ पर आपको जनरेटिव फील्ड पे क्लिक करना है। इसके पहले अगर आपने साइन इन नहीं किया है तो जल्दी से आप लोग जो है गूगल से साइन इन कर लीजिए। इसके बाद आप इसे जनरेटिव फील्ड को यूज़ कर सकते हैं। अभी मैंने एडोब फायरफ्लाई पे साइन अप कर लिया। अभी आप लोग देख सकते हो यहाँ पर जो है मेरा प्रोफाइल भी आ चुका है। ठीक है, अभी आप लोग देख सकते हो हमारी जो वेबसाइट है वो लोड हो चुकी है। अभी हम लोग यहाँ पर जनरेटिव फील्ड देखने वाले, तो यहाँ पर आपको जनरेट पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर आपको जो है अपलोड इमेज पे क्लिक कर देना है एंड जिस भी इमेज को आप एडिट करना चाहते हो उस इमेज को यहाँ पर सिलेक्ट करके ओपन में क्लिक कर देना है। एंड जैसे आप ओपन करेंगे आपके सामने यहाँ पर एडोब फायरफ्लाई का डैशबोर्ड आ जाएगा। अब यहाँ पर जो है आप अपने फ़ोटो को एडिट कर सकते हो। ठीक है, सबसे पहले मैं क्या करूँगा, इस इमेज का जो बैकग्राउंड है वो चेंज करूँगा। ठीक है, सबसे पहले आपको क्या करना है, बैकग्राउंड पे क्लिक कर देना है। तो ऑटोमेटिकली हमारी इस इमेज का बैकग्राउंड जो है वो डिलीट हो जाएगा, आप लोग देख सकते हो। ठीक है, अभी आप लोग क्या करना है, अभी यहाँ पर आप जो है आप जो चाहे वो बैकग्राउंड सेट कर सकते हो। एग्जाम्पल मैं यहाँ पर सर्च कर रहा हूँ तो मैंने यहाँ पर लिखा city background road, city background road, background city road, city road, city background road क्या है, रोड सिटी बैकग्राउंड नहीं, तो मैंने यहाँ पर लिखा सिटी बैकग्राउंड रोड एंड यहाँ पर आपको क्लिक जनरेट पे क्लिक कर देना है। और जैसे आप जनरेट पे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको थोड़ा सा वेट करना है। तो अभी आप लोग देख सकते हो यहाँ पर कितनी आसान तरीके से आप जो इमेज का बैकग्राउंड चेंज कर लियो, आप लोग देख सकते हो। अब यहाँ पर आपके सामने चार बैकग्राउंड दिए गए हैं, जो भी आपको बैकग्राउंड पसंद आता है आप उसे सेट कर सकते हो। मुझे ये वाला फर्स्ट वाला पसंद लग रहा है, बट अभी तो ऐसा लग रहा है मुझे गाड़ी आके यहाँ पर ठोक देगी, तो ये सही नहीं लग रहा है। सेकंड देखते हैं तो ये भी सही लग रहा है कुछ ना कुछ। थर्ड भी थोड़ा बहुत सही है एंड फोर्थ भी सही है। तो मुझे यहाँ पर सेकंड वाला बहुत अच्छा लगा है। यहाँ पर आपको कीप पे क्लिक कर देना है। ठीक है, अभी यहाँ पर क्या करना है, अभी देख सकते हो मैंने यहाँ पर शर्ट पहना हुआ है। ठीक है, अभी मैं टी शर्ट पहनूंगा। तो क्या करूँगा, जस्ट आपको जो है अपने इस शर्ट को सिलेक्ट करना है। क्या करना है, ये आप लोग जो सर्कल सा देख रहे हो उस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करेंगे यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो शर्ट है वो इरेज हो चुका है। इस तरीके से आपको जो है अपने शर्ट को इरेज करते जाना है कुछ इस तरीके से।
आप अगर आप इसको छोटा बड़ा करना चाहते हो तो आप ब्रैकेट का ओपन कर सकते हो, ब्रैकेट ओपन ब्रैकेट क्लोज, तो हमारा जो एरो है वो छोटा हो जाएगा सर्कल वाला। तो सबसे पहले मैं अपने शर्ट को इरेज कर लेता हूँ। तो गाइस अभी आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पर जो अपना शर्ट टोटली इरेज कर दिया है। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर प्रॉम्प्ट लिखना है वेयर। तो मैंने यहाँ पर लिखा वेयर टी शर्ट। आप चाहो तो जो भी टी शर्ट का नाम लिखना चाहते हो लिख सकते हो। तो मैंने यहाँ पर जो है सिंपल प्रॉम्प्ट दिया है वेयर टी शर्ट, एंड यहाँ पर आपको जनरेट पे क्लिक कर देते हैं और देखते हैं हमारा जो ए आई है वो किस तरीके से रिजल्ट देता है। तो गाइस एकदम असली।
ये देख दीदी, ये देख, असली असली।
तो गाइस अभी आप लोग देख सकते हो एआई ने कितना अच्छी तरीके से हमारा जो टी शर्ट है वो चेंज कर दिया है। चलिए नेक्स्ट रिजल्ट देखते हैं। वाह एकदम भाई अमेजिंग। वो भाई ये भी मस्त है और ये भी मस्त है। तो भाई यहाँ पर ये भी मस्त लग रहा है, ये भी मस्त है और ये भी। तो आप लोग देख सकते हो भाई कितना अमेजिंग रिजल्ट दिया है। फर्स्ट वाला भी सेकंड वाला भी, सारा यहाँ पर रिजल्ट बहुत अच्छा है। तो अभी आप लोग देख सकते हो पता ही नहीं चल रहा है कि ये रियल या फेक, ठीक है। तो मुझे ये वाला अच्छा लग रहा है, ये ऊपर मुझे अच्छा लग रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ क्योंकि मुझे बहुत अच्छी लगी है, तो मैं इसे डाउनलोड कर लेता हूँ। एंड इसके बाद ये भी अच्छी लग रही है, इसे भी डाउनलोड कर लेता हूँ, ये भी, और ये थर्ड वाली पे मैं जो भी एक्सपेरिमेंट करना चाहता हूँ वो कर सकता हूँ, ठीक है। तो अभी आप लोग देख सकते हो मैं किस तरीके से अपने इमेज को मूव कर रहा हूँ। आप लोग भी कर सकते हो, बस आपको स्पेस की प्रेस करना है, आपके सामने कुछ इस तरह का हैंड टूल आ जाएगा। इसके बाद आपको माउस का लेफ्ट की प्रेस करना है और इसे आपको मूव करना है, ठीक है। तो इस तरीके से अगर आपको स्क्रीन को जूम इन जूम आउट करना है तो आपको कंट्रोल की प्रेस करना है और माउस का आपको स्क्रॉल करना है कुछ इस तरीके से। अगर आपको जूम करना है तो माउस का आगे स्क्रॉल करना है और अगर आपको जूम पीछे स्क्रॉल करना है कुछ इस तरीके से। आप जितना चाहे उतना जूम कर सकते हो। तो फिलहाल के लिए अभी जो है मैं इसे कट करता हूँ, कुछ और आपको समझाता हूँ इमेज के माध्यम से। तो यहाँ पर मैंने जो है एक इमेज लिया है, जो अभी, अभी आप लोग देखते हो यहाँ पर एक वॉल का इमेज है। अब इस वॉल पर मैं कितने सारे आइटम ऐड करूँगा आप लोग बस देखना, सिर्फ एआई की वजह से आपको पूरा रियल लगने वाला है। तो मैं यहाँ पर ऐड करना, सबसे पहले यहाँ पर मैं टीवी ऐड करूँगा। तो जितने जिस भी एरिया में आपको टीवी चाहिए उस एरिया को आपको इरेज कर देना है कुछ इस तरीके से। और भाई आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पर जो है इतना एरिया इरेज कर दिया क्योंकि यहाँ पर मुझे टीवी ऐड करना है, ठीक है। एंड यहाँ पर आपको जनरेट पे क्लिक कर देना है। देखते हैं यहाँ पर टीवी ऐड होता है या फिर नहीं। और गाइस आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सचमुच में टीवी ऐड हो चुका है गाइस। यहाँ पर देख सकते हो टीवी ऐड हो चुका है, बट मुझे पहला वाला रिजल्ट काफ़ी ज़्यादा अच्छा लग रहा है, ठीक है। अभी मैं यहाँ पर एक क्लॉक ऐड करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर आपको जस्ट यहाँ पर कीप पे क्लिक कर देना। अगर आपको ये डिज़ाइन अच्छी लग रही है तो कीप पे क्लिक कर देना है। अभी मैं यहाँ पर एक क्लॉक ऐड करना चाहता हूँ, तो मैं यहाँ पर जो है क्लॉक ऐड कर सकता हूँ। तो यहाँ पर मैं एक क्लॉक ऐड करना चाहता हूँ तो क्लॉक ऐड कर देता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पर लिखा वॉल क्लॉक एंड यहाँ पर आपको जनरेट पे क्लिक कर देना। तो गाइस अभी आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर क्लॉक ऐड हो चुका है। यहाँ पर काफ़ी सारी वैरायटी है, आपको जो क्लॉक अच्छी लगती है आप इसे ऐड कर सकते हो। मुझे पहला वाला क्लॉक अच्छा लगा तो मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया है। अभी यहाँ पर मुझे लैंप को ऐड करना है, भाई लैंप मुझे ऐड करना है, कीप पे क्लिक कर देना है एंड यहाँ पर मुझे लैंप ऐड करना है भाई लैंप। तो मैंने डायरेक्टली यहाँ पर सिर्फ लैंप लिखा है, जनरेट पे क्लिक कर देना है। देखते हैं अभी रिजल्ट आता है कि नहीं, थोड़ा सा यहाँ पर वेट करना आपको।
तो गाइस यहाँ पर लैम्प जो है आ चुका है, बट मुझे यहाँ पर एक भी लैम्प पसंद नहीं आ रहा है। चलो ठीक है, ये वाला लैम्प यहाँ पर ऐड हो चुका है, ठीक है। आप जितना अच्छा यहाँ पर प्रॉम्प्ट डालेंगे उतना अच्छा आपका यहाँ पर आउटपुट आएगा, ठीक है। तो अभी यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, यहाँ पर मैं एक टेबल, तो गाइस मैं यहाँ पर एक टेबल ऐड करना चाहता हूँ तो मैं टेबल भी ऐड कर सकता हूँ। तो चलिए मैं यहाँ पर एक टेबल ऐड कर देता हूँ, देखते हैं हमारा जो आउटपुट है वो कैसा आता है। तो मैं यहाँ पर लिखता हूँ टेबल, देखते हैं यहाँ पर कौन सा टेबल जनरेट होता है। तो गाइस अभी आप लोग देख सकते हो यहाँ पर कितना प्यारा टेबल ऐड हो चुका है। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पर रिमोट रखना चाहता हूँ तो रिमोट लिखूंगा, रिमोट, ठीक है। यहाँ पर लिख दिया मैंने रिमोट एंड देखते हैं आता है कि नहीं। शायद मुझे यहाँ पर टीवी रिमोट लिखना चाहिए था तो शायद ज़्यादा अच्छे से आता रिजल्ट। देखते हैं अभी क्या होता है। अच्छा बढ़िया, ये तो समझ गया भाई, एआई बहुत अच्छे तरीके से समझ चुका है, ठीक है। ये मस्त दिख रहा है। और मैं यहाँ पर एक ग्लास ऐड कर सकता हूँ या फिर बॉटल ऐड कर सकता हूँ, या फिर मैं यहाँ पर कीप पे क्लिक करना है फ़ोन, ठीक है। मैं यहाँ पर फ़ोन देखते फ़ोन आता है या फिर नहीं। ओ भाई, तो यहाँ पर जो है फ़ोन भी ऐड हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पर मैं अगर चाहूँ तो कीबोर्ड भी लगा सकता हूँ गाइस, कीबोर्ड, चलो देखते हैं कीबोर्ड। तो यहाँ पर मैं फ़ोन को ऐड कर चुका हूँ, कीप पे क्लिक कर देना। अभी यहाँ पर कीबोर्ड लगा देता हूँ भाई, तो और भी अमेजिंग लगने वाला है ये। तो मैं यहाँ पर कीबोर्ड लिखता हूँ, कीबोर्ड। ऐसा लगता है मैं पूरा इमेज इधर ही एडिट कर ले रहा हूँ भाई, बस मैं आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। जस्ट आप लोग समझ चुके होंगे अभी तो फिलहाल। तो गाइस आप लोग देखते हो यहाँ पर कीबोर्ड भी आ चुका है, ठीक है, कुछ इस तरीके से। तो ये वाला अच्छा लग रहा है, कीप पे क्लिक कर देना है। अब आपको जो यहाँ पर ऑल पे ऐड करना है आप ऑल पे ऐड कर सकते हो, वॉच, क्लॉक, लैंप, जो भी आप यहाँ पर ऐड करना चाहते हो ऐड कर सकते हो। मैं यहाँ पर एक फ़ोटो फ्रेम ऐड कर देता हूँ। तो गाइस मैं यहाँ पर अभी जो है हॉर्स का एक फ़ोटो फ्रेम ऐड करना चाहता हूँ, तो यहाँ पर लिखूंगा हॉर्स, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर लिख दिया horse photo frame and generate पे क्लिक कर देना है। एंड देखते हैं अभी यहाँ पर जनरेट हो पाता है फिर नहीं। भाई होएगा क्यों नहीं, क्योंकि एआई ज़्यादा इतना ज़्यादा स्मार्ट हो चुका है। गाइस यहाँ पर देख सकते हो कितना अमेजिंग रिजल्ट आया भाई, भाई बहुत अमेजिंग रिजल्ट आया। बट मुझे यहाँ पर ये वाला पसंद लग रहा है अकॉर्डिंग टू this image. तो मैं जो है भाई ये कुछ यूनिक लग रहा है, तो ये मैं ऐड कर देता हूँ, ठीक है। तो अभी यहाँ पर हमारे पास बहुत सारी चीज़ें ऐड हो चुकी है। तो कुछ इस तरीके से आप लोग देख सकते हो ये कितना खाली वॉल था। यहाँ पर हमने जो है वॉच ऐड किया, photo frame, TV, light, remote, phone, keyboard, सब कुछ यहाँ पर हमने ऐड कर दिया। अभी आप लोग देख सकते हो नॉर्मल वॉल और ये वॉल कितना अमेजिंग है, पता ही नहीं चल रहा है कि इसको एडिट किया हुआ है या एआई ने जनरेट किया है। तो गाइस देखा आपने कि किस तरीके से हमने जो है सिर्फ Adobe Firefly की मदद से यहाँ पर जो है दो फोटो का एडिट किया। और गाइस दो ही फोटो नहीं, आप जितना फोटो चाहे यहाँ पर एडिट कर सकते हो और रिजल्ट काफ़ी ऑसम आया है। तो गाइस अभी आज के लिए इतना ही। मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा कि किस तरीके से आप जो है Adobe Firefly को और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से यूज़ कर सकते हो। उसमें मैं आपको टेक्स्ट के बारे में बताऊंगा। अभी मैं इसे डाउनलोड करता हूँ, तो आप चाहो तो इसे फ्री में डाउनलोड भी कर सकते हो। यहाँ पर आपको डाउनलोड पे क्लिक करना है, तो यहाँ भी आप लोग देख सकते हो हमारी जो इमेज है वो डाउनलोड होना शुरू हो चुकी है और हमारी जो इमेज है वो डाउनलोड भी हो चुकी है। बैक आता हूँ, यहाँ पर देखते हो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन है जनरेटिव फील्ड पे, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो generative field, text to image, text effect, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। आज, आज की वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी, तो आज के लिए इतना ही। एंड गाइस मैं अपने चैनल पर ऐसे ही अमेजिंग एआई टूल्स के बारे में बताते रहता हूँ। अगर आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो जल्दी सब्सक्राइब कीजिए। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।